हेलो दोस्तों, एक बार दोबारा से आप सभी का स्वागत करता हूं आपके अपने चैनल पर। तो दोस्तों आज बात करेंगे IRCTC का ये सेकंड वीडियो होगा। इसमें हम डिस्कशन करेंगे इसकी लेटेस्ट खबर, लेटेस्ट न्यूज़ एंड IRCTC के नेक्स्ट टारगेट क्या रह सकते हैं, सपोर्ट रेजिस्टेंस क्या है, बेसिकली आपको इसको लॉन्ग टर्म में होल्ड करना चाहिए नहीं करना चाहिए, ये भी थोड़ा मैं आज ऐड कर दूंगा। एक आपको एक पर्सनल हैक दूंगा अपना, जिस तरीके से मैं इस स्टॉक को फॉलो करता हूँ, ट्रैक करता हूँ कि मैं इस स्टॉक पे कब एंट्री करूँगा और कब एग्जिट करूँगा, राइट। तो अभी हाल फिलहाल में काफ़ी अच्छी इसकी न्यूज़ चल रही है। जैसा आपको पता है कोरोना वायरस की वजह से रेल रनिंग नहीं कर रहे थे। अभी खबर आई है, आप खबर को एक बार देख लीजिए कि इसकी खबर क्या है पहले तो, है। तो दोस्तों जो लेटेस्ट खबर है इसकी IRCTC की, आप देख सकते हो कि चौदह फरवरी से इसका जो तेजस एक्सप्रेस है ट्रेन, जो न्यू दिल्ली से लेके मुंबई अहमदाबाद में जाती है तेजस एक्सप्रेस, वो स्टार्ट हो रही है। कोरोना की वजह से इसको शट डाउन किया गया था, अब ये बहुत जल्द स्टार्ट होने वाली है चौदह फरवरी के आसपास। तो इसी वजह से स्टॉक में आज अच्छी मूवमेंट देखने को मिली है आपको। तो अब आगे फ्यूचर में आपको क्या करना है इसके ऊपर हम थोड़ा डिस्कशन कर लेते हैं चार्ट के माध्यम से, ठीक है। ये न्यूज़ खबर इसकी यही है। तो अब एक बार चार्ट देख लेते हैं कि स्टॉक का क्या हमारा नेक्स्ट टारगेट रह सकते हैं, सपोर्ट और रेजिस्टेंस क्या है, अगर हाल फिलहाल में आपने बाय किया है तो आपको उसमें कैसे काम करना चाहिए, राइट। और मेरा खुद का एक पर्सनल व्यू होगा इसमें चार्ट के माध्यम से, हम एक वो भी शेयर करूँगा आपको, तो आप वीडियो को अंत तक देख के जा सकते हो। तो दोस्तों पहले बात करते हैं स्टॉक डेली चार्ट में हमें कैसा लग रहा है और लॉन्ग टर्म के लिए स्टॉक कैसा है। Stock almost debt free company है, एक अच्छी आपको ग्रोथ दे रहा है, प्रॉफिट अच्छी है, ठीक है, प्रमोटर की होल्डिंग में अच्छी खासी है, ऑलमोस्ट गवर्नमेंट का स्टेक है, राइट। तो थोड़ा हम इसमें बिलीव कर सकते हैं। लेकिन दोस्तों होने का प्रॉफिट अच्छे आ भी रहे हैं तो आप ना एक स्टॉप लॉस हमेशा लगाया करो अगर आप लॉन्ग टर्म इन्वेस्टमेंट भी कर रहे हो, राइट। विदाउट स्टॉप लॉस तो यार मत ही काम किया करो। क्या होता है ना दोस्तों, देखिए अगर आप स्टॉप लॉस नहीं लगाओगे तो आपका अगर सौ रुपये आपने किसी चीज़ में इन्वेस्ट किया है तो एटलीस्ट आपका सौ रुपये अगर वो सौ रुपये गंवाने वाला होगा उसमें आपका पचास रुपये बच जाएगा अगर आप स्टॉप लॉस लगा लोगे। यहाँ पर ये होता है कि आपको जो सौ रुपये गंवाने वाला होगा, सौ की जगह आपका सिर्फ पचास रुपये जाएगा, पचास रुपये आपका बचा रहेगा, ठीक है। अब ये सौ रुपये को आप हज़ार रुपये बोल दीजिए, दस लाख बोल लीजिए, पचास लाख बोल लीजिए, ये अमाउंट आपके ऊपर निर्भर करती है, राइट। तो अब मैं आपको बताता हूँ इसका लॉन्ग टर्म व्यू। तो आपको याद होगा मैंने आपके साथ एक शेयर किया था इसका हैक, वो हैक क्या था आपको याद होगा, मैंने बोला था आप इस स्टॉक में एक मूविंग एवरेज अप्लाई करो सिक्सटी वन का, राइट। एक मूविंग एवरेज अप्लाई करो सिक्सटी वन का, ठीक है। ये लॉन्ग लॉन्ग मूविंग एवरेज है, मतलब लंबा मूविंग एवरेज है, और एक है छोटा मूविंग एवरेज है नौ का। इन दो का जब क्रॉसओवर होता है आपस में तो हम डेफिनेटली स्टॉक को एक बाई की तरफ देखते हैं। लेकिन अगर इसका क्रॉसओवर नीचे की तरफ होता है तो मतलब शॉर्ट टर्म पीरियड में, शॉर्ट टर्म पीरियड मतलब होता है कि एक हफ्ते, दो हफ्ते, कभी कभार एक महीना, दो महीना भी होता है शॉर्ट टर्म का मतलब, ठीक है, जब ये क्रॉसओवर होता है, राइट। अगर ये हो जाता है तो वो स्टॉक नीचे की तरफ चले जाता है। ठीक है दोस्तों, ये मैंने अप्लाई कर दी। सेटिंग आपकी बिल्कुल सिंपल सेटिंग है, राइट। क्लोजिंग बेसिस में आपको अप्लाई करना है, आपको मैं दिखा देता हूँ क्योंकि बहुत लोगों को नहीं पता है कि इसको कैसे अप्लाई करते हैं। और बहुत सारे लोग ये भी क्वेश्चन पूछते हैं, सर ये आप मूविंग एवरेज कैसे निकालते हो। देखो दोस्तों, मार्केट में ना जितना मुझे एक्सपीरियंस है मार्केट में, ठीक है, ज़्यादा नहीं है, लेकिन मैंने एक चीज़ देखी है ना, यहाँ पर लॉजिकल चीज़ ना काम नहीं करती है। यहाँ पर हमेशा आपको इलॉजिकल बात करनी पड़ेगी और इलॉजिकल बात ही यहाँ पर चलती है। हर व्यक्ति को पता होगा कि भाई 50 मूविंग एवरेज, 250 मूविंग एवरेज, 200 moving average, 20 moving average, 9 moving average सबको पता है, लेकिन सेट का मूविंग एवरेज कोई अप्लाई नहीं करता होगा, 83 का कोई अप्लाई नहीं करता होगा। मतलब समझ पा रहे हो, अगर आप सेम चीज़ तरीके से फॉलो करोगे तो मार्केट में काम नहीं करने वाली, क्योंकि आप अगर कुछ चीज़ को बाय कर रहे हो तो दूसरा व्यक्ति वहाँ पर उस चीज़ को सेल भी कर रहा है। समझ पा रहे हो, यहाँ पर दो पहलू है, बायर और सेलर्स। तो अगर सब व्यक्ति एक ही चीज़ को, कॉन्सेप्ट को फॉलो करेंगे तो यहाँ पर कोई विन नहीं करने वाला है, राइट। आपको थोड़ा हटके अप्लाई करना पड़ता है। तो ये एक मूविंग एवरेज मैंने निकाला है रिसर्च करके, राइट। फ्यूचर में बतलाऊंगा इसकी कहानी क्या है, ये कैसे मैंने निकाला है, इसका तरीका क्या है। तो अब बात कर लेते हैं इसकी, इसकी फील्ड की। तो देख सकते हो जो फील्ड रहेगी वो क्लोज रहेगी और सिंपल आपको अप्लाई करना है, ठीक है। मैं इसमें ई एम ए यूज़ नहीं कर रहा हूँ, सिंपल मूविंग एवरेज अप्लाई करना है आपको। तो ये होगी सेटिंग अप्लाई एंड डन, ठीक है। अब आप देख सकते हो ब्लू वाला आपका है, ये ब्लू वाला आपका है 61, एक छोटा वाला 9 का है। तो अब मैंने जैसे बोला कि क्रॉसओवर होना चाहिए इन दोनों का, तो देखिए दोस्तों यहाँ पर एक क्रॉसओवर बनता है इधर, राइट। और दोस्तों देखिए ये क्रॉसओवर बना, तो यहाँ पर अगर आपने हाई के आसपास अभी बाई किया होता, ठीक है। अब आप बोल रहे सर ये अब आफ्टर मार्केट क्यों बात कर रहे हो, जब सब कुछ हो गया तब क्यों बोल रहे हो। दोस्तों देखिए अब आपको बताया था, मैंने लास्ट जो वीडियो बनाया था ना आपका, आपको याद होगा मैंने ये बोला था आपको कि देखो भाई ये स्टॉक ना, ये स्टॉक IRCTC हमारे जो 61 मूविंग एवरेज है इसमें सपोर्ट ले रहा है, और देखो यहाँ भी सपोर्ट ले रहा है और ये सपोर्ट लेके ऊपर जा सकता है। और देखो मार्केट में दो चीज़ें काम करती है, एक होती है आपकी टेक्निकल एनालिसिस। अब जब मार्केट में न्यूज़ आउट हो जाती है तब आप स्टॉक को पकड़ नहीं पाते हो, तो आप क्या कीजिए, अपने टेक्निकल एनालिसिस ऐड कीजिए। जब न्यूज़ मार्केट में आती है तो आप उसको प्रॉफिट में कन्वर्ट कर पाओ। हमने अप्लाई किया हमारा टेक्निकल एनालिसिस, देखो ये सपोर्ट ले रहा है हमारे मूविंग एवरेज के आसपास, ठीक है। तो डेफिनेटली यहाँ से एक बाउंस मिल सकता है। और आज के दिन न्यूज़ आ गई कि भैया IRCTC अपने जो पूरे रेल के डब्बे हैं तेजस एक्सप्रेस, उसको ओपन करने वाली है 15 फरवरी के आसपास। तो एक अच्छी पॉजिटिव खबर आ गई और स्टॉक आपका देखो आज 3 से 4% ऊपर है और डेफिनेटली फ्यूचर में भी ये ऊपर जा सकता है। क्यों जा सकता है? क्योंकि अच्छी न्यूज़ आई है ना भाई, इसके अब रेल की पटरियाँ खुल रही है तो इसके प्रॉफिट भी बढ़ सकते हैं, मार्जिन, डेफिनेटली स्टॉक ऊपर जाएगा। और तो ये तो होगी डेली चार्ट की बात। डेली चार्ट हमारा बुलिश है, 61 मूविंग एवरेज में सपोर्ट ले रहा है, राइट। अब बात करते हैं थोड़ा मीडियम टाइम फ्रेम की, मतलब छोटा टाइम फ्रेम, एक घंटे में क्या हो रहा है हम वो भी तो देखें। तो हम पहले बात करते हैं घंटे के चार्ट में।
तो एक घंटे के चार्ट में अगर दोस्तों देखोगे ये क्रॉसओवर आज होने वाला है, देख सकते हो ये होने वाला है यहाँ पर, ठीक है, ये हो गया है। अब यहाँ पर हमें बाय कैसे करना होता है मैं आपको बता देना चाहता हूँ। अगर इस मूविंग एवरेज को अप्लाई करते हो आप तो दोस्तों दोस्तों देखिए ये क्रॉसओवर हो गया यहाँ पर अभी, लेकिन हो गया है। लेकिन अगर दोस्तों आप देखोगे ये हाई एक यहाँ पर एक रजिस्टेंस बना है, तो अब यहाँ पर आप वेट करो, यहाँ पर आप कहीं बाय नहीं करोगे उसको, आप बाय करोगे जब तक इसका हाई ब्रेक नहीं हो जाता वन आवर के कैंडल में, ठीक है, तब तक ये क्रॉसओवर माना नहीं जाएगा। है। तो आपको यहाँ पेशेंस दिखाना और वेट करना है, जब तक इसका हाई ब्रेक नहीं होता 1500, हम इसकी तरफ बाय का ऑर्डर प्लेस नहीं कर सकते वन आवर के कैंडल में, ठीक है। अब बात करते हैं पंद्रह मिनट के चार्ट में। अब देखो पंद्रह मिनट के चार्ट में क्या हुआ। अब दोस्तों पंद्रह मिनट के चार्ट में आप देखोगे तो यहाँ पर देखिए दोस्तों, यहाँ पर क्रॉसओवर हुआ इसका, ठीक है, और इसके हाई में देख सकते हो ये हरा कैंडल हाई है, या इसके हाई में आप बाय कर सकते हो, यहाँ ऑर्डर हमारा प्लेस हो गया बाय का, ठीक है। और दोस्तों देखिए अब आपको सब सेल करना है तो सेल करने का आप तरीका आप खुद देखिए, इसमें दो तरीके, या तो ये क्रॉसओवर हो जाए बड़ा टाइम फ्रेम मतलब इकसठ मूविंग एवरेज नौ मूविंग एवरेज का क्रॉसओवर हो जाए नीचे की तरफ, आप सेल कर देना, या आप अपना प्रॉफिट बुक कर सकते हो डबल। तो अगर आपने यहाँ के इसको बाय किया है, यहाँ के स्टॉप लॉस लगा रहे हो, टारगेट आपका डबल आ चुका है इंटरडे में ही, ठीक है। अब बात करते हैं कि स्टॉक में हमें क्या करना है आज के दिन या कल एक दो दिन में क्या हो सकता है। देखो दोस्तों, अब स्टॉक को अगर आपको दोबारा इसको बाय करना है तो मैं आपको सलाह दूंगा जब तक जब तक ये ये जो बॉक्स बन रहा है, ये बॉक्स जो बन रहा है पंद्रह मिनट कैंडल पे, ये बोलते हैं डार्वेक्स बॉक्स है ये, ठीक है, ये बॉक्स बन रहा है, तो जब तक इसका हाई ब्रेक नहीं हो जाता आप बाय मत करना। लेकिन अगर ये लो ब्रेक हो गया आज के इंटरडे में और क्लोज कर देता है तो ये स्टॉक दोबारा से नीचे आ सकता है, ठीक है, क्योंकि ये डार्वेक्स बॉक्स बनता है और ये कभी कभार ही बनता है, ये हमेशा नहीं बनता है, ठीक है। अगर आप पास में देखोगे ये बॉक्स कब बना था तो दोस्तों देख सकते हो पास में यहाँ बना था पंद्रह मिनट के कैंडल में, ये रहा, और ये इसका ब्रेक करके नीचे आ गया स्टॉक, मतलब एक छोटे पीरियड में नीचे आ गया। जो लोग घबराते हैं स्टॉक के उताव चढ़ाव से, वो डेफिनेटली इसको फॉलो कर सकते हैं, ठीक है। तो ये एक स्टॉक अगर इसके नीचे क्लोज कर देता है आज इंटरडे में, अगर, अगर आपने शॉर्ट टर्म में इसको बाय किया है, इसके नीचे जाकर चले जाता है चौदह सत्तर के नीचे, तो डेफिनेटली ये स्टॉक थोड़ा थोड़ा नीचे फिसल सकता है। अगर आपको दोबारा फ्रेश एंट्री करनी है इसमें तो आप पंद्रह इस प्राइस के ऊपर करना जो पंद्रह सौ रुपये निकल के आता है, ठीक है भाई। तो आप वेट करो उसमें, वेट एंड वॉच करो स्टॉक में अब, ठीक है। तो अब इसमें वेट होगा जैसे मैंने आपको बताया है, बाकी सब कुछ बढ़िया है। अगर आपने लॉन्ग टर्म इसको बाय करा हुआ है तो आप इसको होल्ड करके चल सकते हो, आप स्टॉप लॉस लगा सकते हो। जब एक क्रॉसओवर होगा नीचे की तरफ तो आप स्टॉप लॉस लगा सकते हो, यहाँ कहीं इसका स्टॉप लॉस हो सकता है आपका, ये रहा, ठीक है। ये अक्टूबर नवंबर का जो लो है लास्ट स्विंग, ये आपका स्टॉप लॉस रहना चाहिए, ठीक है भाई। तो मेरे हिसाब से भाई IRCTC की एक अच्छी न्यूज़ चल रही है, एक हवा चल रही है और एक अच्छी खबर भी है, और चार्ट के हिसाब से स्टॉक काफ़ी अच्छा लग रहा है। तो पर्सनल व्यू मैंने बता दिया, लॉन्ग टर्म के लिए स्टॉक अच्छा है, लेकिन लेकिन आपको एक स्टॉप लॉस मेंटेन करना होता है लॉन्ग टर्म में भी अगर आप इन्वेस्टमेंट कर रहे हो, राइट। और एक जो मूविंग एवरेज का हैक दिया है उसको अप्लाई करो, डेफिनेटली आपको कुछ ना कुछ कुछ ना कुछ तो मिलेगा। अगर आप इंटर इंटरडे करना चाहते हो तो इंटरडे भी हो जाएगा, लेकिन आ, लेकिन आप अपना रिस्क को ध्यान रखते हुए इंटरडे उसमें कर सकते हो, ठीक है, या स्विंग भी उसमें कर सकते हो। तो भाई व्यू IRCTC Latest update IRCTC latest news और इसका शेयर प्राइस आपकी आज क्या है, मैंने आपके अपडेट कर दिया है, राइट। अगर आपको कुछ भी समझ आया तो लाइक कर सकते हो, शेयर कर सकते हो, कमेंट कर सकते हो और नीचे कमेंट करके मुझे पूछ सकते हो जो भी आपका स्टॉक है या आपका कोई मूविंग एवरेज अगर आप, आपको जानना आपके स्टॉक का तो नीचे आप क्वेश्चन पूछ सकते हो, डेफिनेटली मैं रिप्लाई कर दूंगा, राइट। चलो मिलता हूँ आपको अपने अगले वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।